आपको रोज कुछ नए और पॉजिटिव खबर से रूग रूग कर आया जाए और आपका दिन अच्छा बनाया जाए ऐसे में इसकी शुरुआत हम आज से कर रहे हैं हम सच्छी कहानियां आप तक लेकर आएंगे जो आपको मोटिवेट करेंगे कुछ कर गुजरने की हिम्मत आपके अंदर देंगे और इसी कड़ी में आज बात एक ऐसे यूद की करेंगे जिसे शायद आप ना जानते हो उसके कारणा में ऐसे की लोग उसके काम के लिए उसे जान से ज़्यादा प्यार देते हैं ये एक्टर है, कंटेंट क्रियेटर है और तो और समाज सेवी भी है और इनकी पहचान एक्टर, कंटेंट क्रियेटर से ज़्यादा समाज में योगदान देने के लिए जाना जाता है हम बात कर रहे हैं एक यूद आइकन की जो यूटुब पर इन दिनों ट्रेंड पर चल रही है उनका नाम है हरशासाई कौन है ये यूट आइकर जसकी हम बात कर रहे हैं आखिर कहां से लाते ही ये इतने पैसे और किस तरह समाज में अपना योगदान दे रहे हैं काफी कम उम्रके हैं यो तो मेरा मानना है कि अपने भविश्य के लिए हमें हमारे इतिहास का ग्यान होना बहुत सरूरी है पर ये भी मानती हूँ कि हमारे वर्तमान में जो कहानिया चल रही है जो हमें प्रेणा दे सकते ही उनसे कुछ सीखना भी हमारा ही करतव्य है हमारा ही उत्तरदाई तो है क्योंकि कोई और हमें सिखाने नहीं आएगा और ऐसा ही एक सेंसेशन बने हुए है योट्यूब के स्टार हरशा साइं आप सबीरी इनका नाम अगर सोशल मीडिया इस्तिमाल करते हैं तो कहीं न कहीं जरूर सुना होगा लेकिन आज हैं गेहराई से इनके बारे में आपको बताने वाले हैं जो काम वो करते ही उसके लिए उनको मोटिवेशन कहां से मिलती है कहां से वो इतना चेंज लाने की बदलाओ लाने की शुरुआत उन्हों ने कर दी है हरशाशाई की नेटवर्ट की बात करें तो आपका दिमाग शायद थोड़ा सा चक्रा जाए जी हाँ वैसे तो कोई एक्जक्ली डाटा अभी तक सामने नहीं आया है लेकिन अनुमानिक नेटवर्ट की बात करें तो एक से दो करोड के बीच में है और मंतली इंकम की बात करें तो ये इंकम 10 से 15 लाख है यूथ है और इस तरह वो अपने जिंदगी को बदल रहे हैं अपने सांसनात समाज के उन लोगों का भी भला कर रहे हैं जिनको पैसे की जरुरत है ये तो मानना होगा अगर जिंदगी में कुछ पाना है तो तरही के बदलो फैसले नहीं और ऐसा ही कुछ कर दिखाया है हमारे यूट्वर पर संसेशन बने हर सासाई ने जो कि आज एक बहुत बड़ा नाम बना हुआ है सोशल मीडिया पर जोरो सोरो से लोगों के दिलों पर राज कर रही है उस समय पहले कोरोना वाइरस के वक्त हमने मशूर एक्चर सोनु सुद को गरीब लोगों के मदद करते दिखा और लोगों ने उन्हें मस्रीहा बना दिया नाया कहकर पूजने लगे वैसे ही कुछ इस समय सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहा है बहुत ही छोटी उम्र का एक लड़का हरशाज साई गरीबों को और उनके बच्चों को वो सब देनी की कोशिस कर रहा है जो या तो उनका सपना है या वो पाने की एक्षा रखते हैं 13 नवंबर 1995 हैदराबाद में ये लड़का पैदा हुआ गरीबों के मसीहा के रुप में बाहर आएगा ऐसा ना तो उनके परिवार वालों ने सोचा था कभी और ना ही कभी उनके शेहर के लोगों ने हरशा साई ना केवल रियल राइव के हीरो हैं बलकि ये रियल लाइव के भी हीरो हैं और यह इसे बात से मालूम हो जाता है कि इनके कारण हजार गरीब परिवारों के जिन्दिगी बदल गए इन्होंने कईयों को रोजगार बच्चों को स्कूल में एजुकेशन और छोटी छोटी खुशियां जो की लोगों के मन में रह जाती हैं उनको पूरा करने में उनकी मदद की और करोडों चेहरों पर एक मुस्कान लेकर आए हैं ये तो बात हुई हरशासाई की बात यहां पर जो सीखने वाली है वो ये है कि अगर वैक्ति दुरुन निश्य करके आगे बढ़ता है तो वो ना केवल अपना जीवन बलकि दूसरों की जीवन में भी चेंजिस लाने का बदलाव लाने का एक पावर रखता है और ऐसे बहुत से एक्जामपल से जहां लोग पैसे नहीं कमा पा रहे हैं वहां आज लोग लाखों का बिजनिस खड़ा कर बैठे हैं क्यों सिर्फ और सिर्फ एक बदलाव का सपना लिये हुए उस वैक्ति की वज़ए से जिसने ना केवल अपने जीवन के बारे में सुच तो आउ आज निश्य करें कसम खाएं कि हम अपने मोटिव तक जरूर पहुँचेंगे हो सकता है समय लगेगा एक साल लगी डेर साल लगे दो साल लगे पर हम पहुँचेंगे जरूर हम डिफनेटली पहुँचेंगे हम धीरे धीरे वर्क करते रहेंगे और हम जरूर आगे निकलेंगे ऐसे लोग ना केवल कुछ समय के लिए बल्कि जीवन भर के लिए लोगों की यादों में रह जाते हैं और मरने के बाद भी इनका नाम लोग नहीं भूल पाते आशा करते हैं कि हरशा साई यूभी लोगों के मदद करते रहेंगे और अपने आने वाले भविश्य को प्रेणा देते रहेंगे कि लोगों में भीट भाव मिटा कर हम साथ साथ चलने का निश्य के आशिरवाद इजी कॉन ग्रूप भरोसी का दूसरा नाम हम सिर्फ घर नहीं खुशिया भी बनाते हैं आशिरवाद रोस वैली जिसमें हैं प्रीमियम फ्लैट्स विट आल मॉ